आज पहुंचे हैं गांव कलोद, जिला भिवानी, तहसील सिवानी में सतपाल जी के पास में। और भाई आज का पशुपालन देख के बहुत ही खुशी हुई, क्योंकि साथ के साथ भाई एक स्कूल को भी मैनेज कर रहे हैं और भाई पशुपालन में भी रुचि ले रहे हैं। तो कितने पशु हैं और कौन सा पशु सेल के लिए है, भाई buffalo है, बुल है और दूध की क्या कैपेसिटी है, हर एक जानकारी लेंगे। बार बार स्वागत है सतपाल जी का pahupaln vikas manch. अरे भुंडे की संगत करे बदनाम, अच्छे की मानस ने पार तारिया करे और बड्डे शाने का करे भादवे का गाम और साझे का काम मानस ने कति जीत मारिया करे। पशुओं का जिक्र, पशुओं की फिक्र, pahupaln vikas manch यूट्यूब चैनल पर अजय रोली की तरफ से सारे भाई ना राम राम भाई। सतपाल जी राम राम।
राम राम जी।
एक बार दर्शकों ने और कर दो जी राम राम।
सभी यूट्यूब देखने वाले सभी दर्शकों को मेरी तरफ से नमस्कार। और मैं अजय जी का भी बहुत ही धन्यवाद करता हूँ, ये इतना सफ़र तय करके और हमारे यहाँ पहुँचे, बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद जी। तो जी सतपाल जी के साथ साथ मास्टर जी भी कहूँगा मैं आपने, क्योंकि भाई देखिए ये जो स्टार्टिंग में वीडियो की दिखाया जसबीर भाई ने, ये स्कूल भी सतपाल जी का ही है।
हाँ हाँ।
अच्छा जी, दोनों काम क्यों कर मैनेज कर रहे हो? स्कूल में भी बहुत काम हो जाए है और साथ के साथ पशु भी। स्कूल में पहले बच्चे बताओ कितनी स्ट्रेंथ है जी अपनी?
स्कूल की बच्चों की स्ट्रेंथ है सर अपनी साढ़े छः सौ।
साढ़े छह सौ।
हाँ जी।
ट्वेल्थ तक का है जी?
हाँ, ट्वेल्थ तक तीनों स्ट्रीम है, आर्ट कॉमर्स साइंस।
अच्छा जी, बहुत
हाँ, और मैनेज का तो ऐसे होता है सर, अगर इंसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता, तो उसके लिए कुछ समर्पण करना पड़ता है हमें, मतलब टाइमिंग को मैनेज करना पड़ता है।
सब कुछ कर सके जी, ये सच्चाई मैनेज करना पड़ता है।
ये चीज़ें जो हैं घर का मतलब पशु वगैरह का, इनमें मेरी शुरू से रुचि रही है बचपन से, ठीक है।
अच्छा जी।
और जब स्कूल वाला है तो स्कूल का टाइम अलग रहता है, उसके एक्स्ट्रा मतलब जो भी टाइम रहता है उसमें हम पशुओं का भी देखते हैं।
तो भाई देखिए पशु जो है बढ़िया पशु है, नहीं नहीं भाई एक खुला बांध रहे हैं, खुला नहीं है, बढ़िया दुधारू पशु है। तो कितने पशु हैं जी अपने घर पे?
पशु वैसे तो नौ हैं सर मेरे पास।
हाँ जी।
हाँ, तीन मतलब buffalo हैं, एक बुल है और दो तीन दो कटड़ियाँ हैं, दो छोटे कटड़े हैं, एक हाँ हरियाणा नस्ल की गायें भी है मेरे पास।
जी जी, एक ये अपना हरियाणा नस्ल की गाय भी। तो आज वीडियो में कितने पशु दिखाओगे जी?
वीडियो में चार पशु दिखाएंगे सर।
चार। सेल के लिए कितने होंगे?
सेल के लिए दो अवेलेबल हैं, एक तो जो बुल है वो और एक जोटी है वो तीसरे की।
हाँ जी, कीमत साथ के साथ बतानी होगी जी।
हाँ, कीमत साथ के साथ बता देंगे सर।
बहुत बहुत आपका धन्यवाद। पहले नंबर पर जो ये buffalo है भाई, भैंस है, इसकी ही बात कर लेते हैं भाई। ये है और इसी का बेटा है पहले ब्यात का,
हाँ, इसी का बेटा है वो, बुल है वो, इसी का बेटा है पहले ब्यांत का।
जो सेल के लिए है भाई।
हाँ, जो सेल के लिए है।
इस साइड के जो पशु होते हैं, अपना जो एड्रेस अगर कुछ कमी पेशी रह गई हो मेरे तो बताने में, एक बार आप कंफर्म करवाओ जी, जो ये लोकेशन है कहाँ की लोकेशन है ये?
एड्रेस है जी ये विलेज, गांव तो है कालोद और तहसील है सिवानी, सिवानी मंडी बोलते हैं, और डिस्ट्रिक्ट है सर भिवानी, हरियाणा।
अच्छा जी, हाँ सिवानी मंडी बोलते हैं जी, डिस्ट्रिक्ट भिवानी, हरियाणा।
हाँ जी।
क्योंकि भाई पूरा जोटा लग गया है यहाँ तक पहुंचने में। और पहले शायद हरियाणा का सबसे बड़ा जिला भी अपना भिवानी था, जब तक ये चरखी दादरी नहीं बनी थी।
हाँ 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 जी, हाँ जी, भिवानी था।
तो अब मेरे ख्याल तीसरे नंबर पर चला गया बड़े जिले में।
हाँ हाँ हाँ।
तो भाई ये सामने जो आप भैंस देख रहे हो, एक चीज यहाँ के पशु का थोड़ा सा सींग भाई खुला मिलेगा, जो भी जानकारी होगी वो जेन्युइन होगी। तो ये शुरू से अपने घर पर है या खरीद के लेकर आए थे आप इसने?
ये मैं लेके आया था सर, एक दिन की ब्याई हुई थी, एक हर की जब ब्याई थी।
फर्स्ट टाइमर ने एक दिन की
हाँ फर्स्ट टाइमर, हाँ फर्स्ट टाइमर एक दिन की ब्याई हुई थी जब मैं लेके आया था।
खीस में लेकर आए थे आप इसने?
हाँ खीस में मैं लेके आया था। और जिस बुल की आप बात कर रहे हैं वो बुल इसके साथ था उस टाइम, पहले ब्यात का।
हाँ जी, पहले ब्यात का भाई वो भी वो भी वीडियो में दिखाएंगे भाई, बने रहिए, उसकी भी डिटेल पूरी लेंगे। और भाई देखिए वो आप खरीदना चाहते हो तो भाई इसकी भी जानकारी पूरी ध्यान से सुनियो, और या खरीदनी है तो इसकी तो जानकारी ध्यान से सुननी बनती ही है। तो एक दिन की भाई ना आप लेकर आए थे भाई, ये उम्मीद नहीं थी कितना दूध देगी, बस आप इसके कैरेक्टर, बॉडी के जो कैरेक्टर है वे देख के लेकर आए थे।
हाँ हाँ हाँ, कैरेक्टर देख के लेके आया था सर मैं।
तो जी कितना दूध दिया फर्स्ट टाइमर ने अपने घर पे?
इसने फर्स्ट टाइमर में सत्रह लीटर दूध दिया था सर, कांटे के तोल का।
एक तो होता जी कांटे का तोल, कांटे के तोल का किलो में, उसने आप किलो कह दे हैं, जो आप डोलू भरे हैं उसने लीटर में कह दे।
हाँ जी हाँ जी, किलो में। हाँ उसको लीटर लीटर कहते हैं।
तो जी इसने सत्रह किलो दिया अपने पास में
हाँ सत्रह किलो दिया सर ये कांडे के तोल का, फर्स्ट टाइमर में।
फर्स्ट टाइमर ने। देखिए भाई बिल्कुल सोनी चाल, गजब की इसकी हाइट है भाई, बहुत बढ़िया कलर, शांत इसका स्वभाव है। दूसरे ब्यात में कितना दूध दिया जी इसने?
दूसरे ब्यात में दिया सर इसने बीस लीटर, बीस किलो दूध।
बीस किलो, तीन किलो और बढ़ गया दूसरे ब्यात में, क्योंकि भाई जैसे जैसे आपको पता है जो पीक पोजीशन होती है पशु की वो थर्ड टाइमर की होती है।
हाँ जी हाँ हाँ हाँ, थर्ड टाइमर भी।
अब इसकी आगे पीक पोजीशन आवेगी कि भाई इसमें निचोड़ हो जाए कितने का दूध तैयार बढ़ सके है।
हम्म हम्म हाँ जी।
तो बीस किलो दूसरे ब्यात का कहीं पर रिकॉर्ड है जी?
नहीं, रिकॉर्ड तो नहीं करवाया सर कहीं।
अच्छा, रिकॉर्ड कहीं नहीं करवाया।
हाँ रिकॉर्ड नहीं करवाया।
तो भाई देखिए मास्टर जी ने बताया दूसरा ब्यात भी भाई हमने इसका पूरा पिया है, बीस किलो दूध कट्टे के तोल का इसने दिया है। आज ही बात करेंगे हम इसकी तीसरे ब्यात की। कितने दिन बाकी हैं जी डिलीवरी में?
सोलह तारीख को दिन पूरे हो जाएंगे अजय जी इसके।
सोलह नवंबर को, सोलह
हाँ सोलह नवंबर को। और पिछली बार जैसे ये सेकंड टाइमर ब्याई थी ना, उस टाइम इसने लगभग पाँच दिन ऊपर लिए थे।
पांच दिन ऊपर लिए थे,
हाँ तो अभी मेरे को लगता है कि अभी लगभग ज़्यादा नहीं तो ये चार पाँच दिन तो आराम से ऊपर लेगी।
दस भी ले ले, ठंड का मौसम है जी थोड़ा, हाँ तो दस भी ऊपर ले ले भाई, तो दस दिन और ऊपर लेगी तो लगभग ये मान लो इसके कम से कम अभी पंद्रह दिन बाकी हैं बयान के।
हाँ हो सकता है ठंड का मौसम है। हाँ पंद्रह दिन मान के चलो जी।
पंद्रह सोलह दिन में जो इसका साइज होगा ना नीचे का, चला नहीं जाएगा।
हाँ बिल्कुल चला नहीं जाएगा इससे। हाँ
आज भी दिखाई दे रहा है भाई वो चीज तो। देखो क्या अगर हीरे की परख तो जोरी ना होया करे, जो पशुओं मरे हैं, पशुआ काम करे हैं, वो आप समझ जाएंगे भाई किस तरीके का पशु है।
हाँ जी। हम्म हम्म
तो भाई और एक चीज और मैं आपने बता दूं भाई, मास्टर जी की जो जानकारी है ये तकरीबन सबसे पहली बात तो भाई सामाजिक आदमी है, स्कूल ऐसे ही नहीं चलता, सारी चीज ध्यान में रखनी पड़े है जी, क्योंकि बच्चों को भी आगे अच्छे विचार देने हैं, तो इन चीज़ों को नोटिस करते हुए तकरीबन जो मेरा भी अपना हिसाब है, मैंने भी जानकारी जनमन ही लगी है भाई अब तक की जो है।
हम्म हम्म हाँ जी। हाँ जी।
तो जी कौन से बुल से प्रेग्नेंट है या?
पशु दूध कम व दूध ना उतारता हो, उस समय पशु को पहुंचाने वाला टीका ना लगाएं, एलडीएम पिलाएं और पूरा दूध पाएं। पहुंचाने वाला टीका पशु को बांझ व मनुष्य के अंदर नपुंसकता बढ़ाता है। एलडीएम आयुर्वेदिक हर्बल औषधि जो पशु के दूध व दूध की गुणवत्ता को बढ़ाती है और पशु को स्वस्थ बनाती है। एलडीएम बढ़ाए दूध की धारा, पाएं टीके से छुटकारा।
सभी दवाइयों वाली दुकान पर उपलब्ध। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें अस्सी पाँच सौ पिचानवे सैंतीस हजार।
शानदार नाम से एक बुल है।
अच्छा, बुल का नाम ही शानदार है।
हाँ, नाम शानदार है।
शानदार। देखिए भाई बुल के मालिक ने भी सोच समझ गए नाम रखा है कि भाई किसी चीज की प्रशंसा करें भाई कैसे, तो शानदार है लिख दो भाई ने, अगवा बहुत शानदार है।
हाँ, शानदार बुल है। हाँ जी।
तो शानदार बुल के सीमन से प्रेग्नेंट है, डायरेक्ट सीमन रखवाया जी आपने।
सीमन से, सीमन से है जी। हाँ।
तो 16 तारीख को दिन पूरे हो जाएंगे, 10-5 दिन ऊपर भी लेगी भाई। तो उसके बाद में उम्मीद है तीसरे ब्यात में अगर दूसरे में 20 किलो निकाल रही है तो कम से कम भाई 22 भी दे दे तो कम नहीं है,
हाँ, लगभग दो तीन किलो तो प्लस होना चाहिए सर।
कम से कम होगा जी इतना बोला।
हाँ, कम से कम।
तो अब बात कर लेते हैं सतपाल जी, जो मेन पॉइंट रहता है वीडियो का, जो पर्पज रहता है बनाने का, सेल के बारे में क्या विचार है जी आपका?
हम्म हम्म। सेल कर देंगे जी।
सेल कर देंगे जी।
हाँ।
एक बात और दोबारा पूछता हूँ, ब्यांत जनमन तीसरा ही है जी?
हाँ, जेनवन तीसरा है जी, इसका अपने का रिटर्न में भी सारा मतलब है, इसका कोई दिक्कत को नहीं।
अच्छा जी।
हाँ, ब्याज तीसरा है।
भैया चीज वीडियो के शुरुआत में ही बताई थी, यहाँ के पशु का थोड़ा सींग खुला मिलता है तकरीबन, आपने जो पशु देखे इस एरिया के, तो तीसरी बार बच्चा देगी आप।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म।
कीमत क्या रहेगी जी इसकी?
कीमत रहेगी जी इसकी एक लाख सत्तर हज़ार रुपये।
एक लाख सत्तर हजार फिक्स प्राइस है जी ये,
हाँ। हाँ, फिक्स है जी, इसमें मतलब कोई गुंजाइश नहीं है इसमें।
कोई गुंजाइश नहीं है। तो भाई एक लाख सत्तर हजार रुपये इसकी कीमत है। जो भी भाई खरीदना चाहे, जानकारी तकरीबन जेन्युइन है भाई। पशु देखो, कद काठी का बहुत शानदार पशु है भाई, नीचे की जो इसकी पोजीशन है वो भी बहुत बढ़िया है। एक लाख सत्तर हजार रुपये इसकी कीमत बताई है, तीसरी बार बच्चा देगी। अब बात करेंगे जिसकी जो पहले ब्यांत का इसका कटड़ा है उसने ले आओ जी, उसके बारे में और जानकारी लेंगे। और भाई वो भी सेल के लिए है, उसके लिए भी विदाउट स्किप किए हुए आप पूरी वीडियो को जरूर देखें। अब इस बुल के बारे में बात करेंगे। इस बुल की अगर मदर के बारे में आप जानकारी चाहते हो तो वीडियो के शुरुआत में दे दी है। दूसरे ब्यात में इसकी माँ का दूध है 20 किलो। फर्स्ट टाइमर जब इसका जन्म हुआ था खुराकी ने दिया था 17 किलो। कितनी उम्र होगी जी इसकी आज?
ये इसकी बारहवें महीने की आठ तारीख में दो साल का हो जाएगा जी।
बारहवें महीने की 8 तारीख को 2 साल का हो जाएगा ये।
हाँ।
इसके पहले ब्यात का ही हो।
हाँ हाँ, और अभी इसने मतलब जिस तरह दांत तोड़े हैं दो।
अच्छा, दो दांत तोड़ दिए इसने।
हाँ, तोड़े हैं ये भी मतलब पाँच छः दिन, दस एक दिन हुए होंगे मैक्सिमम, ज़्यादा से ज़्यादा।
अच्छा जी, एक चीज़ और है भाई, देखिए माँ की भी हाइट देख लो और भाई बेटे की भी हाइट देख लो।
हाँ,
ये कौन से बुल का है जी, अगर आपको जानकारी हो तो बताना
ये जानकारी है जी मेरे को पूरी इसके बारे में।
जी।
ये भैंस में लेके आया था सुल्तानपुर से, तो सुल्तानपुर के अंदर वो, हाँ हिसार में उमरा सुल्तानपुर, वहाँ मतलब इसका फादर है वो है अब भी रमलू नाम से है वो।
अच्छा जी, हिसार में उमरा सुल्तानपुर जी। अच्छा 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 भाई रमलू नाम से है, वीडियो भी देख लियो मेरे चैनल पे ही है।
हाँ हाँ
रमलू बुल है, वहाँ आकर्षण का केंद्र बन रहा था वो, पापड़ा मेले में लेकर जा रहा था भाई उसने, मलिक साहब।
हम्म अच्छा अच्छा हाँ
वैसे भाई गजब की हाइट है भाई उसकी भी।
हाँ, हाइट बहुत ज़बरदस्त है उसकी, उसी का उसी का बच्चा है जी ये।
तो रिजल्ट इब जच गई मेरा मास्टर जी <laughs> क्योंकि उसकी हमने वीडियो बनाई थी, देखा था भाई मन ने भी उसकी पीठ पर न्यू हाथ धरा था, बहुत ऊंचा बुल था।
हाँ
तो रमलू, रमलू बुल का बेटा है जी ये, और डायरेक्ट क्रॉसिंग का रिजल्ट है, क्योंकि उस भाई ने सीमन नहीं बनवा रखे, यह चीज़ मैंने इसलिए पता, हमने उसकी वीडियो बनाई थी।
हाँ जी, हाँ डायरेक्ट क्रॉसिंग का है जी। हाँ सीमन नहीं बनवा रखे। हाँ हाँ
तो भाई ये रमलू बुल का बेटा है और दो साल इसकी उम्र हो चुकी है। माँ का दूध बीस किलो दूसरे ब्यात का है। हाइट आपके सामने बहुत ही बढ़िया और भाई प्योर जेड ब्लैक है। कीमत क्या रहेगी जिसकी अगर सेल करेंगे तो इसको?
कीमत इसकी ऐसा है अजय भाई साहब, डेढ़ लाख रुपए वाजिब कीमत है इसकी, एक लाख पचास हज़ार रुपये ना, इससे कम नहीं।
एक लाख पचास हजार, इससे कम में सेल नहीं करेंगे। तो भाई एक लाख पचास हजार रुपये है इसकी कीमत और आज दो साल का ही है ये। और भाई इसके ऊपर तो तैयारी करेंगे तो भाई सेहत इसकी बहुत बढ़िया, बहुत शानदार बन जाएगी। कोई भी भाई ले जाना चाहो भाई, डायरेक्ट क्रॉसिंग के लिए ले जाना चाहो तो अच्छे ही रिजल्ट आओगे भाई। अगर कटड़ी दे दे है तो सेल करोगे या घर पर रखोगे जी, यह चीज़ और बताओ।
कटड़ी देने के बाद सेल का कोई विचार नहीं है जी।
फिर सेल का कोई विचार नहीं है।
हाँ फिर कोई विचार नहीं है अगर कटड़ी दे देती है तो।
अगर कटड़ा दे दे हर बाईस किलो दूध इसका तैयार हो जाए है,
हाँ फिर तैयार करके बेचेंगे जी।
बाईस किलो दूध तैयार करेंगे तो उस टाइम पे कीमत बढ़ेगी या यही उस टाइम बढ़ेगी।
हाँ बढ़ेगी जी कीमत तो, हाँ बिल्कुल बढ़ेगी उस टाइम।
और दो पशु और हैं और आपको दिखा देते हैं भाई किस तरह के पशु मास्टर जी रखे हैं, उन दोनों ने और लिया भाई। अच्छा जी, ये जो अपना कटड़ा है कहीं भाई हाइट भी अच्छी है इसकी, बचपन तय प्रदर्शनी में भी लगाया कहीं पे?
हाँ प्रदर्शनी में मैं लेके गया था सर।
अच्छा जी, कहाँ पे?
हाँ ये आठ बारह दो हज़ार इक्कीस को अपने यहाँ सिवानी तहसील के अंदर आ, calf रैली थी, उसके अंदर मैं लेके गया था इसको।
अच्छा जी, कौन सी कैटेगरी में लगाया था इसको आपने?
ये लगाया था जी हमने छः से बारह महीने की कैटेगरी में।
छह से बारह महीने।
हाँ जी।
कोई सर्टिफिकेट भी है उसका जी?
हाँ सर्टिफिकेट है सर मेरे पास ये।
तो जसबीर भाई आइए एक बार ये सर्टिफिकेट भी जरूर दिखाओगे भाई, क्योंकि जो भी चीज़ होती है कोशिश रहती है पारदर्शिता से दिखाने की। तो ये स्टार्टिंग में जब छः से बारह में calf रैली में लगाया था, वहाँ पे इसने तीसरा स्थान इसने हासिल किया था। उसके बाद नहीं लगाया जी कहीं आपने?
नहीं उसके बाद नहीं लगाया सर मैंने, क्योंकि स्कूल वाला जो टाइमिंग है ना उसमें निकालना बड़ा मुश्किल होता है।
बिल्कुल जी बिल्कुल, बहुत मुश्किल होता है भाई।
घर पे तो मैनेज कर लेते हैं, लेकिन बाहर जैसे टाइम लगता है दो तीन दिन का, तो वहाँ मैनेज होना मुश्किल हो जाता है।
और ये चीज़ भाई मैं इसलिए दिखा रहा हूँ भाई, सतपाल जी की पशुपालन के प्रति जो जागरूकता है, ये दोनों जो भैंस देख रहे हो ये इनका रिकॉर्ड है। तो भाई देखिए ये HLDB की जो रिकॉर्डिंग है ये अपना मानी जाती है यहाँ पे।
जब खाली करी थी नौ किलो पाँच सौ सत्तर ग्राम, फर्स्ट मिल्किंग में है दस किलो चार सौ छप्पन, सेकंड में है नौ किलो चार सौ बावन और फाइनल में जो है ये है अपना दस किलो एक सौ छियासी ग्राम। टोटल मिल्क तीस किलो चौरानवे ग्राम और एवरेज है एक दिन की बीस किलो छह सौ ग्राम की। या कौन सी की है जी?
साठ ग्राम, साठ ग्राम की।
अच्छा, बीस किलो साठ ग्राम की।
हाँ साठ ग्राम।
कौन सी की है ये?
ये सेकंड टाइमर की है इसकी।
ये है भाई, ये सेकंड टाइमर है, इसने बीस किलो दूध इसका रिकॉर्ड है। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था यहाँ का जो पशु है थोड़ा सींग खुला मिलेगा, लेकिन दूध की जो क्वालिटी है वो एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी है यहाँ पर।
थोड़ी घुमा दे, चला दे।
और यह जो दूसरी है जी, एक यह, और इसका भी दूध रिकॉर्ड करवा रखा है आपने।
हाँ इसका भी रिकॉर्ड करवा रखा है जी।
इसकी क्या कंडीशन है जी आज?
ये थर्ड टाइमर है जी।
ये थर्ड टाइमर है, तो इसका रिकॉर्ड कौन से ब्यात में करवाया?
हाँ इस इसका रिकॉर्ड अभी करवाया था, ये तीन महीने की ब्याई होगी सर।
तीसरे ब्यात में इसका दूध रिकॉर्ड है भाई। देखिए जसबीर, पहली बार ये खाली करी नौ किलो दो सौ चौवन ग्राम, फर्स्ट मिल्किंग में है नौ किलो सात सौ अट्ठाईस ग्राम, थर्ड मिल्किंग में है नौ किलो छः सौ तीस ग्राम और फाइनल जो मिल्किंग हुई थी उसका है नौ किलो छः सौ अट्ठानवे ग्राम। टोटल जो मिल्क इसका बना था ये बाईस क्यों कर उनतीस है ना?
उनतीस उनतीस किलो छप्पन ग्राम।
हाँ, टोटल है भाई उनतीस किलो छप्पन ग्राम और एवरेज है एक दिन की उन्नीस किलो तीन सौ सत्तर ग्राम। अठारह तक दूध रिकॉर्ड होता है, इस बात के बारे में आप सभी को पता भी है। कहने का मतलब ये चीजें मैंने आपको इसलिए दिखाई है, कई भाई कह दे बोला मुंह तो कह दिया बाईस,
<laughs>
ये सतपाल जी ने भाई दूध निकलवा रखा है इतना, और ये दोनों तो देखने में तो बहुत हल्की लग गए हैं, गलत तो नहीं कह रहे हूँ भाई साहब?
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल।
एक
हाइट में, लेंथ में इससे मतलब हल्की है ये।
हाँ एक चीज रहती है, देखो सतपाल जी अपनी भाई झूठी तारीफ आप किसी की नहीं करया करते।
हाँ जी सही बात है जी बिल्कुल।
अगर कोई नुक्स होगा पशु में वो भी मुंह पर कह देंगे, अगर कोई क्वालिटी होगी तो वो मुंह वो भी मुंह पर कहनी चाहिए।
हाँ हाँ। हम्म हम्म।
अपन बोला सच्ची बात वक्त पर कह दे जिस तक खता बनी हो, तो जो चीज भी है भाई वो टाइम पे ही बताई जाएगी।
हाँ जी।
तो एक चीज और सारी बातें बता दी हैं भाई, पूरी जानकारी दे दी है। सतपाल जी आपका कोई सेल परचेज का भी काम है क्या?
नहीं सेल परचेज का नहीं है सर, वो तो आ, आपको दिख भी रहा है कि भाई स्कूल का काम है तो बाहर निकलना बड़ा मुश्किल हो जाता है।
अच्छा जी,
तो अपने छोटे भाई हैं वो करते हैं सेल परचेज का काम।
अच्छा तो ये भाई हैं जी आपके जो सेल परचेज का काम करते हैं।
हाँ भाई हैं जी, करते हैं सेल परचेज का काम।
कितनी कवरेज है भाई साहब अपनी सेल परचेज में महीने की? क्या पशु है?
महीने की बीस बाईस।
बीस बाईस की है। तो कोई भी भाई लाख रुपये के लपेटे का बारह तेरह लीटर दूध का पशु चाहे तो अपने पास उपलब्ध रहता है जी।
बिल्कुल रहता है।
तो ये भाई हैं जो अपना सतपाल जी के छोटे भाई हैं, सेल परचेज का काम भी है भाई इनका। इनका नंबर भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और सतपाल जी आपका फोन नंबर क्या है जी?
मेरा फ़ोन नंबर है जी नब्बे पाँच सौ दो ग्यारह दो सौ साठ।
जी व्हाट्सअप नंबर भी यही है।
व्हाट्सअप नंबर भी यही है, एक दूसरा नंबर भी है मेरा नब्बे पाँच सौ दो ग्यारह दो सौ बासठ।
हाँ जी, ये दोनों नंबर आपके हैं।
हाँ दोनों नंबर अवेलेबल रहते हैं सर।
तो भाई इन नंबरों पर आप कॉल कर लियो। अगर भैया जो थर्ड टाइमर है ये खरीदनी है, ये बुल आपने खरीदना है, और भाई और कोई पशु आप चाहते हो तो ये जो नंबर चल रहा है नीचे और जो डिस्क्रिप्शन में नंबर है वो भाई साहब का क्या नाम है अपना जी?
अनिल कुमार।
अनिल कुमार भाई का नंबर है।
और भाई कमेंट में अपनी राय जरूर दे दियो, वीडियो ने शेयर कर दियो ज़्यादा से ज़्यादा। राम राम सारे भाइयों ने, राम राम कर दियो।
राम राम जी सभी को।